मुझे पूरा यकीन है कि 90 परसेंट लोगों को ये नहीं पता होगा कि अगर हल्दी को भून लिया जाए और उसमें ये कुछ सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स ऐड कर लिए जाएं तो ये एक गजब का फॉर्मूला बनकर तैयार हो जाता है, जो आपकी स्किन प्रॉब्लम्स को दूर करके आपके ढेरों रुपए बचा सकता है। ये एक ऐसा गजब का फॉर्मूला बनकर तैयार हुआ है जो आपके रोम छिद्रों को खोलकर सारी गंदगी को बाहर ले आएगा, जिससे आपकी स्किन ग्लो करने लगेगी, शाइन करने लगेगी। किसी भी कारण अगर आपकी स्किन का रंग भी काला पड़ गया है, टैनिंग ने छीन लिया है आपकी स्किन का ग्लो, निखार, तो अब आपको पार्लर में जाकर मोटे मोटे नोट खर्च करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इस सिंपल सी रेमेडी को आप घर पर ही तैयार कर लीजिए और अपने ढेरों रुपए बचा लीजिए। ये आपका टाइम बचाएगा, पैसा बचाएगा और आपके मन में जो पॉजिटिविटी आएगी कि हाँ जी, इसको हम घर पर ही कुछ सिंपल से इंग्रेडिएंट से बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। आप इसका इस्तेमाल अपने फेस के साथ साथ अपनी पूरी बॉडी के ऊपर भी कर सकते हो। तो इस खूबसूरत सी वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप सभी को मेरी तरफ से प्यार भरी नमस्ते। आप सभी का आपके अपने channel beauty with nature by Sunita Saini में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग खुश होंगे। इस खूबसूरत सी रेमेडी को तैयार करने के लिए हमें करना क्या है, हमने तवे को गैस के ऊपर रखना है, गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो रखना है। ठीक है जी। अब मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच हल्दी। आप फ्रेंड्स अगर ज़्यादा बनाना चाहते हो तो आप एक चम्मच की जगह हल्दी दो चम्मच ले सकते हो। अब हमने इसको भूनना है, इसको हमने जलाना नहीं है, इसको हमने हल्का भूनना है, इसका कलर चेंज हो जाना चाहिए। ठीक है जी। जब आपको लगे कि हल्दी ने अपना कलर चेंज कर लिया है, आप गैस को बंद कर दीजिए और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए और इसके बाद हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच के करीब aloe vera gel. Aloe vera gel हमारी स्किन को हाइड्रेशन प्रोवाइड करेगी, हमारी स्किन में पानी की पूर्ति को बनाए रखेगी। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा ही चम्मच ग्लिसरीन। ग्लिसरीन हमारी स्किन को नेचुरल तरीके से नमी देगा, हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी पाँच से छः बूंदे नारियल के तेल की। अगर आप नारियल का तेल नहीं लेना चाहते या अभी आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पर एक कैप्सूल विटामिन ई ऑयल का ऐड कर सकते हो। नारियल का तेल आपकी बॉडी को नरिश करेगा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच दही। दही हमारी स्किन को सनबर्न से बचाएगा, हमारी स्किन के डैमेज सेल्स को रिपेयर करेगा। अब हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। रेमेडी बिल्कुल रेडी है। रेमेडी लगाने से पहले अपने फेस को साफ़ ज़रूर कर लेना। मैं भी अपने फेस को साफ़ कर लेती हूँ। अपने फेस को साफ़ करने के लिए मैं गुलाब जल ले रही हूँ। ठीक है जी।
फेस साफ़ कर लिया है, अब हम अपनी रेमेडी लगाएंगे। फ्रेंड्स, आपने इस रेमेडी को हफ्ते में तीन बार लगाना है। दस मिनट इसको अपने फेस के ऊपर छोड़ना है और उसके बाद आपने सादे पानी से अपने फेस को वॉश कर लेना है। फ्रेंड्स, अगर आपके बहुत ही ज़्यादा सनबर्न है तो आप इसको पंद्रह से बीस मिनट भी अपने फेस के ऊपर छोड़ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा कीमती है। फ्रेंड्स, आपने इस रेमेडी को रेगुलर यूज़ करना है। अगर आपसे डेली नहीं बनाया जाता तो आप इसको बनाकर एक हफ्ते का फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हो, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको इस फेस पैक में डाले गए किसी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो आप उसका पहले पैच टेस्ट कर लीजिए और उसके बाद ही यूज़ कीजिए। ठीक है जी। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा और पास बने बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब मैं नई वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको बहुत ही आसानी से मिल जाए और आप ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो का benefit उठा पाएँ। फ्रेंड्स, इसके साथ साथ ये भी ज़रूर बताइएगा कि आप किस सिटी से मेरी वीडियो देख रहे हो, बहुत ही अच्छा लगता है। फ्रेंड्स, देखिए रेमेडी हम मैंने लगा ली है। अब मैं आपको मिलती हूँ दस मिनट के बाद। दस मिनट हो गए, मैं साफ़ करके दिखाती हूँ, आप रिज़ल्ट देखिए। अब मैं अपने फेस को वॉश करके आती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल रिज़ल्ट। दस मिनट चेहरे के ऊपर रखा, उसके बाद मैंने अपने फेस को वॉश कर लिया था। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको एक टिप देना चाहूँगी कि आप जो हल्दी को रोस्ट करोगे ना, उसको अच्छे तरीके से रोस्ट करना है, जलाना नहीं है, लेकिन उसको इतना रोस्ट कर लेना है कि उसका कलर अच्छे तरीके से चेंज हो जाए, काला नहीं करना। इस बात का आपने ध्यान रखना है। अगर आपकी हल्दी अच्छे तरीके से रोस्ट नहीं होगी, जब आप उसको अपने फेस के ऊपर अप्लाई करोगे और उसके बाद अपने फेस को वॉश करोगे तो फेस येलो हो जाएगा। फ़िलहाल आपको भी मेरा फेस थोड़ा येलो दिखाई दे रहा होगा, थोड़ी देर के बाद ये जो येलो कलर है ना, धीरे धीरे उड़ जाएगा, नॉर्मल हो जाएगी स्किन। बट अगर आपने हल्दी को अच्छे तरीके से नहीं भूना तो बहुत ज़्यादा पीलापन आ जाएगा चेहरे के ऊपर। इस बात का आपने पूरा ध्यान रखना है। अब टाइम अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने का। मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए अपनी ग्रीन टी की क्रीम का इस्तेमाल कर रही हूँ, जो कि ख़त्म हो चुकी है। मैं नई बनाऊँगी और आप सभी के साथ उसको भी ज़रूर शेयर करूँगी। तो आप भी इस खूबसूरत सी रेमेडी को बनाएं, अपनी टैनिंग को दूर भगाएं। तो फिर मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।